Hello guys, welcome to my channel. आप देख रहे हैं How To Fix Tech। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Blue Screen Of Death आपने ये एरर कैसे फिक्स करना है। इसके रीजंस दोस्तों काफ़ी रीजंस होते हैं, मैं आपको मेन मेन रीजन बता देता हूँ। अगर आप सडन से हार्डवेयर चेंज करते हो, जैसे आपने कोई रैम चेंज कर ली या फिर आपने हार्ड डिस्क चेंज कर ली, तो इस केस में आपको Blue Screen Of Death का एरर आ सकता है। दूसरा, अगर आपके सिस्टम के अंदर करप्टेड फाइल्स हो गई है और फाइल्स के अंदर कुछ मालवेयर वगैरह घुस गया है, तो उसकी वजह से भी ये इशू आ सकता है आपके पास। तीसरे रीजन इसका दोस्तों, आपका ड्राइवर अपडेट ना होना हो सकता है। आप पुराना ड्राइवर यूज कर रहे होंगे, उसकी वजह से भी blue screen का एरर आ सकता है आपके पास। चौथा जो रीजन हो सकता है दोस्तों आपके सिस्टम में, अगर आपने लेटेस्ट विंडो अपडेट किया है और जो विंडो आ रखे थे आपके पास, आपने अपडेट पे क्लिक कर दिया और अपडेट कर दिया अपना सिस्टम, तो अपडेट करने की वजह से भी आपके पास ये एरर आ सकता है, क्योंकि कई सिस्टम्स अपडेट के लिए कंपेटेबल नहीं रहते हैं, तो इस केस में ये एरर आ सकता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं फिर कैसे फिक्स करना है इसको। इस blue screen पे और ऑटोमेटिक रिपेयर के स्क्रीन पे लाने के लिए आपको तीन बार अपना सिस्टम फोर्सफुली शट डाउन करना है। आप दोस्तों जैसे अपना सिस्टम दो से तीन बार फोर्सफुली शट डाउन करेंगे, आपको blue screen दिखाई देगी। उसके बाद आपको एडवांस ऑप्शंस पे क्लिक करना है। आपको वहाँ पर दिखेगा your PC did not start correctly और automatic could not repair your PC. तो आपको एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then आपको उसके बाद इस तरीके से ऑप्शंस दिखेंगे, आपको ट्रबल शूट पे क्लिक करना है यहाँ पर। Then आपको एडवांस ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको छह ऑप्शंस दिख रहे हैं। स्टार्टअप रिपेयर, तो स्टार्टअप रिपेयर से दोस्तों ये बेसिकली होता नहीं है। अगर फर्स्ट टाइम ये एरर आता है तो इससे ये इशू सॉल्व हो जाएगा और ये काफ़ी टाइम भी लगाता है। इसको भी आप ट्राई कर सकते हैं फर्स्ट टाइम में। और अगर आप परेशान हैं Blue Screen Of Death से, बार बार वही एरर आता है, तो आपको स्टार्टअप सेटिंग में आप जा सकते हैं यहाँ से। तो सबसे पहले स्टेप मैं आपको यही बताने वाला हूँ, स्टार्टअप सेटिंग पे इस पर क्लिक करना आपको। इस तरीके से ऑप्शन दिखाएगा आपके पास है, रीस्टार्ट का ऑप्शन है यहाँ पर, इस पर क्लिक करना आपको। उसके बाद इस तरीके से ऑप्शन दिखाएगा दोस्तों ये। तो आपको F4 press करना है अपने कीबोर्ड में इनेबल सेफ मोड में ओपन करने के लिए। तो इस तरीके से यहाँ से अपना पासवर्ड डाल देना आपको। सेफ मोड की स्क्रीन है ये, इस तरीके से दिखेगा आपको ये ब्लैक स्क्रीन। अब आपको क्या करना है दोस्तों, अगर आपने कोई थर्ड पार्टी का सॉफ्टवेयर यूज किया है और उसकी वजह से ये एरर आया आपके पास, तो आप यहाँ पर सेफ मोड में जाके उसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ से कंट्रोल पैनल में जाना पड़ता है उसके लिए।
कंट्रोल पैनल में जाने के बाद ये लार्ज आइकन यहाँ से सेलेक्ट होने चाहिए इसी तरीके से। उसके बाद प्रोग्राम्स एंड फीचर्स में जाना आपको। अब यहाँ से दोस्तों आपको वो सॉफ्टवेयर देखना है जिसकी वजह से आपके पास एरर आया। इस तरीके से उसको अनइंस्टॉल कर देना है। कंप्लीटेड हो चुका है यहाँ पर। तो कई सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं दोस्तों, उनके अंदर या तो करप्ट फाइल हो जाती है या उनका लोड बहुत ज़्यादा होता है जो हमारे सिस्टम के लिए कंपेटेबल नहीं होते हैं, तो उनको अनइंस्टॉल करना आपके लिए ज़रूरी है। तो यहाँ से मैंने अनइंस्टॉल कर दिया एक सॉफ्टवेयर अब। उसके बाद यहाँ से मैं अब इसको रीस्टार्ट कर देता हूँ नॉर्मल तरीके से। अगर आपका इशू दोस्तों पहले स्टेप से सॉल्व हो गया तो वेल एंड गुड, नहीं तो आपको फिर यहीं पर आना है blue screen पे, फोर्सफुली शट डाउन करके अपना सिस्टम दो से तीन बार, और उसके बाद ट्रबल शूट पे आना आपको, एडवांस ऑप्शन पे। अगर आप अपने सिस्टम में लॉगिन हो सकते हैं तो शिफ्ट और रीस्टार्ट आपको एक साथ करके तो यही स्क्रीन आती है। उसके बाद उसके बाद आपको अनइंस्टॉल अपडेट का ऑप्शन है यहाँ पर। अगर आपने अभी सिस्टम अपना अपडेट किया उसके बाद से ये एरर आया है तो इन दोनों को आपको वन बाय वन ट्राई करना है और लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट और लेटेस्ट फीचर अपडेट को दोनों को अनइंस्टॉल कर देना है, तो आपका जो अपडेट करने की वजह से एरर आया वो एरर आपका फिक्स हो जाएगा। नहीं तो दोस्तों आप यहाँ से बैक जा सकते हैं और जो ये रिस्टोर पॉइंट है ये वाला सिस्टम रिस्टोर, सिस्टम रिस्टोर पे क्लिक करना आपको, यहाँ पर यूजर सेलेक्ट करना आपको, एंटर। आप देखिए दोस्तों, अगर आपने रिस्टोर पॉइंट को बना रखा होगा तो यही आपके पास ऑप्शन आएगा, अदरवाइज आपके पास रेड टाइप का ये एरर आ जाएगा। तो आपको नेक्स्ट करना है यहाँ से। रिस्टोर पॉइंट से दोस्तों बेसिकली क्या होगा, जिस डेट में आपका सिस्टम अच्छा चल रहा था, सपोज that आपने पंद्रह दिन पहले बनाया, बीस दिन पहले बनाया, छः महीने पहले बनाया, तो उस स्टेज में आपका जो सिस्टम है चला जाएगा और आपका इशू भी सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ से मैं डेट यहाँ से सेलेक्ट कर रखा हूँ, मैंने काफ़ी ऑप्शंस बना रखे हैं, तो मैं ये सेलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ से। उसके बाद नेक्स्ट क्लिक कर लेता हूँ मैं। आप ये बाय डिफ़ॉल्ट छोड़ देना इसको, लोकल डिस्क सी में ही रहती है हमारे विंडो। आप जैसे यहाँ से फिनिश करता हूँ मैं, ये देख सकते हैं। अब यहाँ पर पॉपअप दिखाएगा आपको, once once started system restore can not be interrupted, do you want to continue. आपको यस कर लेना है यहाँ से।
और आपका सिस्टम जो है दोस्तों प्रीवियस स्टेज में चला जाएगा, आपका डेटा कहीं नहीं जाएगा यहाँ से और आपका इशू भी सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों इन तीन स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आपका एरर सॉल्व हो गया होगा। अगर आपका एरर फिर भी सॉल्व नहीं हो दोस्तों तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरी वीडियो देख सकते हैं और प्लेलिस्ट में भी आप मेरी वीडियो देख सकते हैं blue screen के लिए। इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching how to fix tech.